एक बार आप उड़ीसा जरूर आएँ और भगवान श्री मंदिर जी के यहाँ जाके दर्शन कीजिए जगन्नाथ जी के। जय जगन्नाथ जी। और पूरा हमारे लिए साल हमारे सबके लिए शुभ हो।
फिल्म 1922 ନେଇ କ୍ରିଏଚର ଥ୍ରୀ ଡି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏବଂ ତାପରେ ବି ଯଦି କହିବା ତେବେ ଓଡ଼ିଆ ମୁଭି ପ୍ରଥାରେ ସେ ନିଜ ଚମତ୍କାର ଅଭିନୟ ଦେଖାଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଅଭିନୟରେ ସବୁବେଳେ ନେଗେଟିଭ ଚରିତ୍ରରେ ନଜର ଆସିଥିବା यश अहलावत आज ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ସହିତ ସିଧାସଳଖ କଥା ହେବା। सर, आपको पहले हम स्वागत करते हैं Kanak News में।
Thank you, thank you Shriman.
आ, सर, मैं पहले आपसे ये जानना चाहूंगी कि आप हर तरीके के मूवीज में आए हैं, पर सारे मूवीज में हम देखें आपको कहीं ना कहीं पे आप नेगेटिव के भूमिकाओं में नजर आए हैं, क्यों ऐसा क्यों है?
जी, ये ऐसा है श्रीमा जी कि अब हमारा जो एज है वो हम हीरो तो बन नहीं सकते और बाकी जो करेक्टर रहते हैं उसमें आप अच्छा नहीं कर पाएंगे, जल्दी आप फेमस नहीं हो पाएंगे। विलेनिस जो करेक्टर होते हैं वो चाहे आपका करेक्टर छोटा भी रहेगा लेकिन आप एकदम से जो है पब्लिक की नज़र में आ जाएंगे। तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि विलेनिस करेक्टर मुझे मिले और मुझे करने में भी बड़ा उसका अलग ही मज़ा है, उसको मुझे भी अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं मैक्सिमम करेक्टर जो है सारे मैंने जो है नेगेटिव किए हैं। स्टार्टिंग थी मेरी 90-20 से, 2008 में वो मूवी आई थी और उस समय यहाँ पे आपके यहाँ बन्ना आई हुई थी, जिसको हम लोग बाढ़ बोलते हैं उड़ीसा के अंदर, क्योंकि मैं यहाँ भी प्रमोशन के लिए आया था उस टाइम पे। फिर 90-20, शापित, लंका, हेट स्टोरी 1 2 3, क्रिएचर, काफ़ी सारी फिल्में आई।
हमने आपको हेट स्टोरीज में भी देखा, हेट स्टोरी 1 2 3 में भी आप जो किरदार निभाए हैं वहाँ पे आप जो इंट्रोगेटिंग ऑफिसर थे। तो बॉलीवुड में काम करना और हॉलीवुड में काम करने तक का ये जो सफ़र रहा है आपका, कैसा एक्सपीरियंस रहेगा?
बॉलीवुड का अपना एक सिस्टम है। हॉलीवुड में मैंने फर्स्ट टाइम किया प्रथा, इसमें भी मेरे करेक्टर का नाम डैनी था और मैंने मैन विलेन किया इसमें। लेकिन यहाँ काम करके मुझे बहुत मज़ा आया। हम लोगों ने कोरापुट शूट किया और दिल्ली में शूट किया, हरियाणा में शूट किया, राजस्थान जयपुर में शूट किया। तो यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं। जो मेरे मुझे सबसे अच्छी जो बात लगी कि हमारा जब गाना शूट हो रहा था यहाँ पे कोरापुट में, तो I think कम से कम 800-900 की पब्लिक होगी जो दर्शक थे देखने के लिए आए थे।
लेकिन कमाल है, एक भी शख्स किसी ने हमको एक बार भी डिस्टर्ब नहीं किया। जैसा डायरेक्टर बोलता था कि आप लोग बैठ जाओ तो सब लोग बैठ जाते थे, खड़े हो जाओ खड़े होते थे, ताली बजाओ ताली बजाते थे।
मतलब वो दर्शक भी थे और वो आपके साथ भी एक्टिंग के मजे ले रहे थे।
यस, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। नहीं तो अगर मान लो हम यही हम लोग बॉलीवुड में शूट करेंगे तो हम वो सारा जितना क्राउड यहाँ है तो हमको वो ऑन रेंट हमको बुलाना पड़ता। नहीं तो आप ऐसे जितने प्यार से यहाँ शूट हुआ आप वहाँ नहीं कर सकते हो।
मतलब ये सारे लोगों को भी आपको रेंट में लेना पड़ता था, लेकिन यहाँ मुफ्त में हो गया।
यस, हंड्रेड परसेंट। बहुत बहुत बढ़िया, बहुत कोऑपरेटिव, मतलब कोई आपको कोई डर नहीं। फिर उससे भी अच्छी बात क्या लगी कि आपको यहाँ कोई परमिशन नहीं लेना है। सरकार का जो है सहयोग वो अच्छा है कि आप शूट करिए, काम करिए, या कोई परमिशन का कुछ भी ऐसा कुछ ये नहीं है। जबकि हम लोग अगर बॉम्बे शूट करेंगे, कहीं भी करेंगे, तो पहले हमको सारी परमिशन लेनी पड़ेगी, तब हम वहाँ पे उस कहीं भी शूट कर सकते हैं हम लोग। तो उड़ीसा मैं तो बॉलीवुड में जो मेरे अभी फ्रेंड्स हैं, अभी मेरे फ्रेंड हैं सौरभ जी, तो वो नेटफ्लिक्स के लिए अभी वेब सीरीज़ कर रहे हैं, तो मैंने उनको सलाह दिया, उसमें मैं भी रोल कर रहा हूँ कि आप उड़ीसा में शूट करिए, आपको मज़ा आएगा।
हम कह सकते हैं कि उड़ीसा में जो लोग होते हैं, हर एक लोग में, मतलब हर एक इंसान में एक्टिंग की कीड़ा कहीं ना कहीं पे है और इसी वजह से आपको और एक्टर को रेंट में लेना नहीं पड़ा।
नहीं नहीं, बिल्कुल है, मतलब वहाँ यहाँ क्रेज है शूटिंग देखने का, आर्टिस्ट से बात करने का। और फिर यहाँ पे क्या धक्का मुक्की नहीं करते हैं, प्यार से आराम से आएंगे, आराम से देखेंगे।
देखते हैं लोग।
जैसे मेरे साथ में सिमरन कौर थी जो इसमें हीरोइन है, तो वो क्या है कि वो डोरेमोन में नोबिता की सारी आवाज़ उसी की है, तो कितनी लाइन लग के सब लड़कियां उसके साथ में सेल्फी ली, वीडियो बनाई उसी आवाज़ में। तो बहुत प्यारे लोग हैं, I like it, Orissa best.
अगर जैसे आपने कहा कि आगे भी आपकी नेटफ्लिक्स में वेब सीरीज आने वाली, तो ओटीटी प्लेटफॉर्म में आपका जो जो वेब सीरीज आए या फिर जो फिल्म आएंगे, आप चाहेंगे कि वो सब उड़ीसा में शूट हो और उड़ीसा के लोगों को लेके, उड़ीसा के एक्टर एक्ट्रेसेस को लेके ये सारे फिल्म शूट हो, ये चाहेंगे आप?
हाँ बिल्कुल, मैं तो दिल से चाहूँगा, और मेरे जितने भी डायरेक्टर, प्रोड्यूसर या मैं भी जिसमें मैं खुद फाइनेंस करूँगा, तो उसमें मैं हंड्रेड परसेंट चाहूँगा उड़ीसा शूट करो और इस मौसम में करो आप। इसमें क्या है, आपको एसी का ज़रूरत नहीं है, ना सर्दी है ना गर्मी है, बेस्ट मौसम है ये। तो ये बहुत अच्छी जगह है। और फिर कोरापुट इतना खूबसूरत है, यहाँ पे समंदर है, सब कुछ है यहाँ पे, कोई ऐसा नहीं है कि यहाँ पे ये चीज़ नहीं है। तो आ, मैं तो यही सबसे, मेरे जितने फ्रेंड्स हैं बॉलीवुड में, सबसे मैं बोलूँगा कि सब लोग जो है यहाँ पे आके शूट करें, बहुत प्यारे लोग हैं और आपको यहाँ किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैं सबसे यही बात बोलूँगा।
सर, इन सब चीज़ों में से एक और भी बात है कि अगर देखा जाए तो Ollywood के एक्टर या फिर जो उड़ीसा के एक्टर होते हैं, जो बंदे होते हैं, या फिर लड़कियां भी हो, जो सारे जाते हैं बॉम्बे में एक्टिंग करने के लिए या फिर दूर जाते हैं, तो इन लोगों के लिए आप क्या सलाह देना चाहेंगे? बॉलीवुड कितना इन लोगों के लिए कितना फ्रेंडली जोन है?
जी देखिए, मैं मेरा तो जो एक्सपीरियंस है बॉलीवुड के बारे में, तो सबसे पहले आपको एक स्ट्रॉन्ग लिंक चाहिए। आप अच्छे आर्टिस्ट हैं ये आपको पता है, लेकिन पब्लिक को तभी पता लगेगा जब आपको एक प्लेटफॉर्म मिलेगा। तो सबसे पहले आप अपनी तैयारी कीजिए, अच्छी एक्टिंग सीखिए, उसके बाद आप अपना एक अच्छा सोर्स ढूंढिए ताकि आपको वहाँ कोई प्रॉब्लम ना हो। आप वहाँ जाएं तो वो आपको अच्छी जगह इंट्रोड्यूस करा सके।
रिकमेंडेशन की ज़रूरत है वहाँ पे।
हाँ, हंड्रेड वन परसेंट है। कोई अब क्या है, बच्चे बॉम्बे है कि ठीक है हम लोग जाएंगे, जाके काम मिल जाएगा, वो इतना इजी नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो पहले आप वहाँ प्रिपरेशन कीजिए, वहाँ अपना पूरा तैयारी, तैयारी कीजिए। कोई अपने दोस्त, रिश्तेदार, फ्रेंड सर्कल जो बॉलीवुड में हो, जो अच्छा कुछ काम किया हो या अभी भी कर रहा हो, ऐसे किसी इंसान को आप पहचान कीजिए, उसके बाद आप जाइए। मैं तो यही सलाह दूंगा।
आपका एंट्री कैसे हुआ था?
मेरा एंट्री, मेरे भी वहाँ कजन थे समंदर अहलावत, तो वो राइटिंग में थे, राइटर थे अच्छे, काफ़ी सारा उन्होंने काम किया। तो उन्होंने मुझे धीरे धीरे सब लोगों से मिलवाया और उसके बाद मेरे को 2008 में मेरी पहली फिल्म मिली, जिसके डायरेक्टर विक्रम भट्ट जी थे, तो वो मेरी पहली फिल्म थी।
हमने देखा है कि आप मिस्टर और मिस इंडिया, जो Bollywood mister and miss India आप पेजेंट शो भी करते हैं, तो आ, कुछ चांस होते हैं ऐसे कि कोई पा सकते हैं बॉलीवुड में जाने की चांस पा सकते हैं आपके जरिए?
हाँ बिल्कुल, सिमरन कौर उसका उदाहरण है। 2017 में मेरा जो फर्स्ट सीजन हुआ था बॉलीवुड मिस्टर मिस इंडिया का, सिमरन कौर उसमें थी। तो हमने सिमरन कौर की मुझे एक्टिंग अच्छी लगी, टैलेंटेड थी, तो हमने उसको आगे बढ़ाया। उसको 3 से 4 उसको सीरियल हुए। अभी उसने यहाँ पर था फिल्म की, आपकी उड़िया फिल्म की, और बहुत अच्छी आर्टिस्ट है, तो मिलता है चांस। अभी हमारा सीजन 5 हम लोग करेंगे, I think सितंबर में करेंगे, और पूरे देश भर से हम लोग बच्चों को उसमें सिलेक्ट करते हैं, ऑडिशन होते हैं, ऑनलाइन भी आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। बॉलीवुड मिस्टर मिस इंडिया का जो पेज है, Instagram का है, Facebook का है, उस पर जाके तो हम लोग हमसे जितना जो सहयोग हुआ हम लोग करेंगे, क्योंकि हमको भी तो किसी ने किया तभी हम लोग आगे आए हैं। तो एक दूसरे का साथ देना है, जो हमसे होगा हम लोग ज़रूर करेंगे।
सर, कभी अगर आपको अपॉर्चुनिटी और मिलती है उड़ीसा में उड़िया फिल्म में काम करने की, तो आप उड़िया फिल्म में उड़िया कैरेक्टर में काम करना चाहेंगे?
जी 100% मैं करना चाहूँगा। और मैं तो जितने भी उड़ीसा के अच्छे डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं, मैं तो उनसे आपके माध्यम से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मुझे अच्छे करेक्टर दें, और मैं उसके लिए बिल्कुल तैयार हूँ। आप जहाँ बोलेंगे, जब बोलेंगे मैं आऊँगा, और मैं, मैं दिल से मैं चाहता हूँ कि मैं उड़िया फिल्में करूँ।
और एक बात है कि अगर ओडिया ओडिया फिल्म भी आप करते हैं तो जो बॉलीवुड में उड़ीसा की और तारीफ, जैसे कि बॉलीवुड में हॉलीवुड को लेना चाहेंगे, जैसे कि उड़ीसा को लेना चाहेंगे बॉलीवुड में आप?
हाँ बिल्कुल, वो तो मैंने बोला कि जितने भी जो भी यहाँ वहाँ आर्टिस्ट हैं जो बॉलीवुड करना चाहते हैं, तो आ, मैं तो हूँ सोशल मीडिया पे, मुझसे अगर कोई हेल्प हो।
सिर्फ एक्टर एक्ट्रेस की बात नहीं, मैं मैं ये पूछना चाहती हूँ कि उड़ीसा की जो कल्चर है, उड़ीसा की जो ट्रेडिशन है, उड़ीसा के ड्रेस कहा जाए, साड़ी कहा जाए, जो सब भी है वो सब आप बॉलीवुड में दिखाना चाहेंगे?
हाँ। हम्म हम्म हाँ देखिए, वो तो क्या होगा कि स्टोरी पे है सब। स्टोरी में अगर ऐसा है कि उसमें स्टोरी उड़ीसा आती है और फिर जैसे अभी बहुत सारी वेब सीरीज, मूवीज यूपी पे बनी हैं, बिहार पे हैं, हरियाणा, हमारे मैं हरियाणा से हूँ, हरियाणा में भी काफ़ी उस करेक्टर हुए हैं। तो अगर ऐसा कोई स्टोरी अच्छा हमको मिलेगा कि जिसमें उड़ीसा हम बहुत ब्यूटीफुली और बहुत अच्छी से हम लोग दिखा सकते हैं, तो बिल्कुल why not, हम लोग ज़रूर उड़ीसा को दिखाएंगे। उड़ीसा ब्यूटीफुल है, यहाँ सब कुछ है, यहाँ नीट एंड क्लीन बीच है, पहाड़ हैं, और ऐसे पहाड़ हैं आपने इंडिया में कहीं देखे नहीं होंगे, इतने बढ़िया और इतने अच्छे आप जैसे लोग हैं। तो कोई हम तो चाहेंगे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ काम करें और यहाँ के भी जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं वो हमको लें, हमें तो अच्छा लगेगा।
सर, ओटीटी प्लेटफॉर्म में हम बहुत सारे मूवीज देखे, सीरीज देखे हैं, जैसे कि बदलापुर कहा जाए, मिर्जापुर कहा जाए, बहुत सारे एरिया के नाम को लेके बहुत सारे सीरीज या मूवीज किया गया है। तो उड़ीसा में ऐसी कौन सी जगह है जिस जगह को लेके कोई फिल्म या फिर कोई सीरीज होना चाहिए, आपको लगता हो?
मुझे लगता है कटक को लेके होना चाहिए, क्योंकि कटक में कुछ कुछ मैंने स्टोरी सुना है कि कुछ बड़ा बड़ा कुछ ऐसा क्राइम का भी कुछ है, तो उसको भी लेके हो सकता है, या कुछ कोई मैथोलॉजिकल कुछ फिल्में हो सकती हैं, क्योंकि उड़ीसा का तो इतिहास बहुत बड़ा है, तो उस पर भी हो सकती है। तो बाकी ये है कि स्टोरी की स्टोरी पे सब कुछ है। अगर मान लो यहाँ का कोई हमें अच्छा आइडिया कोई देता है तो हम लोग उस पर देख सकते हैं कि अच्छी कोई स्टोरी अगर बनती है, क्योंकि स्टोरी अगर आपकी अच्छी है तो फिल्म जरूर चलेगी।
सर, आप ओडिया में कुछ डायलॉग बोल सकते हैं?
<laughs> उड़िया में क्या है कि सत्तर अस्सी परसेंट मैं समझ लेता हूँ उड़िया, लेकिन मेरे को खाली बोलने में प्रॉब्लम है। अभी जैसे आप दोनों बात कर रहे थे तो मैं उड़िया पूरा समझ रहा हूँ, तो लेकिन थोड़ा बोलने में अभी फिल्म में भी, हालांकि उड़िया मैंने पूरी मैंने ही बोली है, तो उसमें हम लोग क्या करते थे कि उसको मैं अपना उड़िया को हिंदी में लिखता था, फिर डायलॉग याद करके प्रॉपर हम लोग बोलते थे। ये है। बाकी तो ये है कि भाई जिया किसी कुछ कुछ शब्द जो है जो मैं समझ पाया हूँ, तो ज़्यादा मैं बोल नहीं पाता हूँ उड़िया ऐसे फ्लुएंटली।
फिर भी ओडिया ओडिया लोगों के लिए और उड़ीसा के लिए आपका बहुत सारा प्यार है।
हंड्रेड परसेंट दिल से है, आत्मा से है। और मैं तो सालों से उड़ीसा आ रहा हूँ। I think नाइन्टी एट से मैं उड़ीसा आ रहा हूँ। अभी भी मैं एक दिसंबर को आया था यहाँ और मैंने क्रिसमस भी यहीं सेलिब्रेशन किया और अभी मेरा पाँच तारीख को मेरा बर्थडे भी है, तो मैं वो भी यहाँ सेलिब्रेशन करूँगा पाँच जनवरी को। तो उड़ीसा में बहुत प्यार है, बहुत आपका आदर होगा, सत्कार होगा। तो मैं बॉलीवुड से और सबसे और बाकी पूरे इंडिया से मैं ये भी कहना चाहूँगा कि आप सब लोग यहाँ घूमने भी आइए। यहाँ एक से एक चीज़ है, नंदन कानन है, बहुत सारे बीच हैं, आपको मज़ा आएगा। यहाँ का खाना, यहाँ के प्राउंस, यहाँ फिश, सब कुछ। तो प्लीज़ पूरे देश से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि एक बार आप उड़ीसा ज़रूर आएँ और भगवान श्री मंदिर जी के यहाँ जाके दर्शन कीजिए जगन्नाथ जी के। जय जगन्नाथ जी। और पूरा हमारे लिए साल हमारे सबके लिए शुभ हो। और Kanak News का मैं दिल से थैंक्स करता हूँ कि उन्होंने मुझे समय दिया और मेरा इंटरव्यू लिया। और श्रीमा जी आपका भी दिल से थैंक्स। और मुझे पता लगा कि ये भी आर्टिस्ट हैं, ये थिएटर करती हैं, तो मैं बहुत खुश हुआ ये सुन के कि हाँ, एक आर्टिस्ट ही एक आर्टिस्ट का इंटरव्यू ले रही हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका ये शुभकामनाएं के लिए। ତେବେ ନିହାତି ଭାବରେ ଯାହା ଆପଣମାନେ ଶୁଣୁଥିଲେ, ୟଶ ଅଲାୱତ ଆମ ସହିତ ଆଜି ଥିଲେ ଏବଂ ସେ ଖୁବ୍ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆଲୋଚନା ମଧ୍ୟ କରୁଥିଲେ ଯେଭଳି ଭାବରେ ଆମର ଓଡ଼ିଶାର ଯେଉଁ ସଂସ୍କୃତି, ଯେଉଁ ପରମ୍ପରା ରହିଛି, ପୋଷାକ ଅଛି, ଯାହା କିଛି ବି ଅଛି, ସେ ସବୁକୁ କେମିତି ବିଶ୍ୱ ଦରବାରରେ ପହଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ବଲିଉଡ କେବଳ ନୁହଁ, ଦେଶର ଯେକୌଣସି ଫିଲ୍ମ ହେଉଛି ସେସବୁ ଏଠାରେ ସୁଟିଂ ହେବା ଦରକାର ବୋଲି ମଧ୍ୟ ସେ କହିଛନ୍ତି। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ଭିଡ଼ିଓ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଷ୍ଟ ରଶ୍ମିଙ୍କ ସହ ଶ୍ରୀମା ଶତପଥୀ, Kanak News।